C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का उन्नीसवां सबक।
सबक नंबर 19, Payame-Amal, नज़्म निगार मोहम्मद फ़ारूक दीवाना, सफ़ा नंबर 121।
गर कौम की खिदमत करता है, एहसान तू किस पर धरता है? क्यों गैरों का दम भरता है? क्यों खौफ के मारे मरता है? उठ बांध कमर क्या डरता है? फिर देख खुदा क्या करता है। जो उम्रें मुफ्त गंवाएगा वो आखिर को पछताएगा। कुछ बैठे हाथ न आएगा, जो ढूंढेगा वो पाएगा। तू कब तक देर लगाएगा, ये वक्त भी आखिर जाएगा। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है।
सफ़ा नंबर 122।
जो मौका पाकर खोएगा वो अश्कों से मुंह धोएगा। जो सोएगा वो रोएगा और काटेगा जो बोएगा। तू गाफिल कब तक सोएगा, जो होना होगा होएगा। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। ये दुनिया आखिर फानी है और जान भी एक दिन जानी है। फिर तुझको क्यों हैरानी है, कर डाल जो दिल में ठानी है। जब हिम्मत की जूलानी है तो पत्थर भी फिर पानी है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है।
मानी याद कीजिए।
गाफिल,
बेखबर, गफलत करने वाला।
फानी,
ख़त्म होने वाला, जिसे फना हो जाना हो।
जुलानी,
जोश, तबीयत की रवानी, हिम्मत।
खौफ।
डर। सफ़ा नंबर 123।
सोचिए और बताइए।
एक, कौम की खिदमत किस जज्बे से करनी चाहिए?
दो, वक्त बर्बाद करने का क्या अंजाम होता है?
तीन, नज़्म के तीसरे बंद में शायर ने क्या कहा है?
चार, वक्त पर काम ना करने का क्या अंजाम होता है?
पाँच, हिम्मत की जुलानी से शायर का क्या मतलब है?
छह, पत्थर के पानी होने से क्या मुराद है?
लिखिए।
अश्कों से मुंह धोना मुहावरा है। इसके मानी रोना और आंसू बहाना है।
यहाँ कुछ मुहावरे और उनके मानी दिए गए हैं। इन मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
मुहावरा, एहसान धरना।
मानी, किसी की मदद करके उसे जताना।
मुहावरा, दम भरना।
मानी, किसी को बहुत ज़्यादा याद करना, किसी की हर वक्त तारीफ़ करते रहना।
मुहावरा, कमर बांधना।
मानी, तैयार होना।
मुहावरा, हाथ ना आना।
मानी, हासिल ना होना, ना मिलना।
मुहावरा, पत्थर पानी होना।
मानी, बहुत मुश्किल काम का आसान हो जाना।
सफ़ा नंबर 124।
गौर करने की बात।
उठ बाँध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है।
आपने देखा कि ये शेर नज्म में बार-बार आया है। अगर किसी नज्म में इसी तरह कोई मिसरा या शेर बार-बार आए तो ऐसी नज्म को तरजी बंद कहते हैं।
अभी आप सुन रहे थे Apni Zaban भाग एक का उन्नीसवां सबक। इसके बाद सबक बीस आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.